हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू एंजेस किचन, मैं नहीं हैं आपका एंजेस किचन में स्वागत करती हूँ, आज हम बना रहे हैं spicy water chestnut, जिसे बहुत लोग पानीफल और सिंहाडा भी बोलते हैं, इसे as a fruit हम खाते हैं, तो क्यों ना आज इसे हम एक Chinese taste दें और बहुत ही different taste का मजा लें, तो चलिया आएए इसके ingredients देखते हैं, इसके लिए सबसे पहले हमने एक pan ले लिया है, उसे हम medium heat पे गरम करने के लिए छोड़ देंगे, आपका pan जैसे ही गरम हो जाएगा, इसमें हम oil डाल देंगे, 1 tablespoon, oil गर garlic डाल देंगे, आप देखेंगे कि garlic pop-up होना start हो चुका है, इसमें half cup sliced onion डाल देंगे, half cup sliced capsicum डाल देंगे, और एक spatula की मदद से इसको stir कर लेंगे, आप देखेंगे 2 से 3 बार ये थोड़ा थोड़ा golden brown हो चुका है, 1 teaspoon काले मिर्श डाल देंगे, as per taste salt डाल देंगे, जो हमारा water chestnut था, उसे हमने छील लिया है, हमने half kg water chestnut लिया है, वो इसमें हम हम डाल रहे हैं, और एक spatula की मदद से उसको मिला लेंगे, अब इसमें हम एक lid लगा कर इसे 5-6 मिनिट के लिए छोड़ देंगे, अब हम अपने lid को हटा लेंगे, और इसे spatula की मदद से थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे, अब हम इसमें वन टेबल स्पून वेनेगर डाल देंगे, वन टेबल स्पून सोया सॉस डाल देंगे, और इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे, अब आपको तीन से चार हरी मिर्च को इस तरीके से बीच से काट लेना है, वो उपर से इसमें हम एड़ कर रहे हैं, जो हमें बहुत ही स्पाइसी टेस्ट देगा, और फिर उसको हम मिक्स कर लेंगे, और लेड लगाकर एक से दो मिनिट के लिए छोड़ देंगे, अब हम लेड हटाकर इससे हलका सा एक स्टर दे देंगे, हमारा स्पाइसी वाटर चेस्टनट एकदम रेड़ी हो चुका है, मेरे मूँ में पानी आ रहा है, तो आपके मूँ में भी जरूर आ रहा होगा, तो आप इस रेसिपी को जरूर ट्राइ कीजिए और हमारे कमेंस बॉक्स में कमेंस कीजिए कि आपको हमारी रेसिपी कैसी लगी, अगर आपको और किसी रेसिपी की जरुवत है, तो वो भी आप हमारे कमेंस बॉक्स में कमेंस कर सकते हैं, और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए ताकि आप सबसे पहले हमारे पास पहुँच सके थांक यू फ्रेंड्स